नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर अपने टेली प्राइम 5.0 में TDS के सेक्षन 194Q के बारे में डिसकस करने वाले हैं तो हमें टेली प्राइम सॉफ्टवेर के अंदर TDS टेक्सेशन को इनेबल किस परकार से करते हैं कौन-कौन से फीचर हमें ओन इनेबल करने पड़ते हैं और इसके साथ हमें टेली प्राइम सॉफ्टवेर में कौन-कौन से ऐसे TDS से रिलेटर लेजर क्रेट करने पड़ते हैं और जो TDS से रिलेटर टेली प्राइम 5.0 में जो नए चेंजी हुए हैं वो भी आप लोगों को इस वीडियो के अंदर देखने को मिलने वाले हैं। तो वीडियो कापी important है, वीडियो को आप शुरू से लेके end तक complete देखना बिना skip किये वे हैं। ताकि आपको पता जल सके भी हम TDS की entry किस प्रकार से करते हैं। और उससे पहले important होते हैं TDS के laser create करना है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम में मौन सुथार, और एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है समार्ट कम्प्यूटर सराइसन गर के इस online platform पर तो वीडियो की शिरुवात करें। सबसे पहले आप से छोटा से निवे दिन ये चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूट कर लेना क्योंकि आगे भी आप लोगों को इस चैनल पर इसी टाइप की नई नई वीडियो लगातार मिलती रहेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना वीडियो को शेर भी जरूर कर देना। तो सबसे पहले अपने सेक्षन को समझ लेते हैं वी 194Q की जो सेक्षन है इस सेक्षन के तहत हमें TDS काटने की जरूरत कब पढ़ती है। तो सबसे पहले एक बार इसका जो eligibility criteria है उसको समझ लेते हैं उसके बाद थोड़ा सा अपने इसको एक्जाम्पल के साथ भी समझने वारी है। वी इसकी कंडिशन के है इस सेक्षन के तहर टीडियो काटने की। वी आफ वियर वोड रूर ओर ग्रोस्च रोस्थ प्रशप्ट वादेजियो की एस थायर वाद ने क्ष्ट लूर्ड। अब इसको थोड़ा सा अपने एक्जांपल के साथ समझ लेते हैं व्यानि कि ऐसा कोई भी बायर ऐसा कोई भी एक खरीदार जिसने अपने सप्लायर से यानि कि अपने सेंडरी क्रेडिटर से आप इसको समझ सकते हैं सेंडरी क्रेडिटर से अगर कोई पचास लाख रुपे से या इससे जाता का अगर कोई समान खरीते हैं तो उसके बाद में उसके उपर 0.1% के साथ से टीडियस डिडेक्ट करेगा कौन करेगा बायर लेकिन अब इसकी जो कंडिसन है उसको समझ लेते हैं यानि कि अपने समझे भी A है यह है एक सेलर यानि कि यह समान बेचने वाल है और B है बायर यानि कि बायर ने B ने A से गुड्स परचेज किया है पचास लाख का यह अपने समझ लेते हैं इसको साथ लाख रुपे का समान परचेज किया है तो यह B की अब लाइबलेटी रहेगी भी पचास लाख रुपे तक की इस सेक्शन के तहित एक्जम्शन लिमिट है और उसके बाद में जितनी भी अमाउंट रहेगी उसके उपर इसको बायर को सेलर का TDS है जो डेड़क् परचेज करी पचास लाख रुपे की जो इसकी एक्जम्शन लिमिट है तो पिछे बच गया दस लाख तो यनकी इस दस लाख रुपे के ऊपर 0.1% के साब से अब यह B A का TDS डिटेक्ट करेगा सेक्शन 194Q के अंडर में लेकिन अब इसकी B की कुछ कंडिशन होती है अब B क करेगा इसके इसके अंदर कंडिशन क्या है विए B की जो फिसल ए फाइनस लियर है प्रता एक जो प्रिविस प्रिविस फाइनस लियर है यानकी जैसे 20 जोगया 22 हो गया उस फैने सिल लेर के दोरान अगर बायर की जो turnover है वो 10 क्रोड से ज़्यादा की है तब बायर के उपर ये liability बनती है भी वो seller का TDS deduct करेगा अगर बायर की जो turnover है वो 10 क्रोड नहीं है यानकि 10 क्रोड से कम है और उसने seller से 60 लाख रुपे का समान परसेज कर लिया तो इस condition में क्या करेगा seller जो invoice देगा अपने बायर को अपने customer को उसके उपर TCS collect करेगा किस condition में अगर बायर की facility finance layer को दोरान जो उसके turnover हो 10 क्रोड से कम की रही है तो अगर 10 क्रोड से ज़्यादा की है तो इस condition में बायर की responsibility बन जाती है इसके liability बन जाती है भी वो अपने supplier से अगर उसने 50 लाख से ज़्यादा का कोई goods purchase किया है तो 50 लाख को छोड़के उसकी उपर की amount के उपर उसको TDS 194 Q section के दहत 0.1% का TDS है जो deduct करना पड़ेगा आयोब की आप इस बात को अच्छी तरीके से समझ गये होगे अब अपने चलते हैं टेली software में अब टेली software के अंदर सबसे पहले अपने को TDS के taxation option को enable करना पड़ेगा तो इसके लिए अपने को F11 बटन प्रेस करना है और F11 बटन प्रेस करेंगे तो आपको इस taxation में enable tax detection assurance की यह TDS का option आपको yes करना है जैसी अपने yes करेंगी तो जो हमारा 10 number होगा यानिकि जो TDS का जो number आपने कह सकते हैं 10 number वो अपने को यहाँ पर लिखना पड़ेगा मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ठीक है और उसके बाद में यहाँ पर tax detector and collector accounts number 10 तो आप same याज़े कोई दिक्कत नहीं है उसके बाद में जो डिटेक्टर टाइप जैनकि हम मारे जी हम बाहर है और हमारी जो डिटेक्टर टाइप हम क्या है company है या फिर known company है company तो आपको company लखना है अगर आप company के allow अडिजि अगर सकते हैं और उसके बाद में जो डिटेक्टर की branch division वह आप यहां डाल सकते हो income tax के coding और उसके बाद में जो रिस्पोंसिबल परसन है जो टीडियस department को आपके company का देखते है उसका डिटेल यहां पर आजएगा प्रोपर नाम सनोफ इसका नेजिशन पैन नमबर सारी ड टीडियस से related कुछ इसकी nature of payment है वो हमें create करने पड़ेगी और उसके बाद में laser भी create करने पड़ेगी तो सबसे बिले अपने को create पे जलते हैं और यहां पर टीडियस nature of payment यहां अपने को आना है और यहां अपने को create करने हैं अब टेली 5.0 के अंदर आपको एक option यहां पर न उस section का ना हमी manually लिखना पड़ता था लेकिन अब नए release के अंदर आप helper का भी use कर सकते हूं जैसे आपने helper का use किया आपके सामने TDSA related जितनी भी section होती है वो software ने यहां आपको provide कर वा लिए अब हम जो section use करने वाले कौन सी 194Q की तो आप यहां पर 194Q लिख सकते हूं तो यहा से अपने enterprise करेंगे इसकी जो section है और इसकी जो payment code है वो आप दोनों automatically यहां पर आगी है और उसके बाद में इसका code अपने डाल देंगे 200 और उसके बाद में जो tedious deduct करने की जो rate है वो हमें यहां देखने है भी with pen के साथ अपने को केतना करना है 0.1% और without pen 5% इसी तरीके से rate of other यहां की जो company विगरा रहेगी उनके लिए क्या रहेगा सेमी रहेगा भी 0.1% तो रहने वाल है pen number के साथ में और without pen रहेगा 5% और उसके बाद में इसकी जो हमारी exemptions limit है कितनी limit है भी 50 लाग रुपए तक किसकी limit है तो हमने 50 लाग रुपए दे दी और यहां एक option आएगा भी calculation tax on value इसके बाद में अपने को यस रखना पड़ेगा और अपने को अपने को प्रेस करने और यहां पर एक option आजेगा अपने को अपने कर लिए अब हमें क्या करना होगा सबसे पहले हमें एक supplier का लेजर क्रेट करना होगा जिछे हमें गूट्स पर्चेज करना है अब यहां पर एक सब्सक्राइब करना है और उसके बाद में यहां पुछा जाएगा भी टीडियस डिडेक्टेबल भी इस supplier का आप टीडियस कट होगी बिल्कुल कटेंगे तो इसको यस करना पड़ेगा और जैसे अपने यस करेंगे तो उसके बाद में जो डिडेक्टी इसाल यह ने तरह पर उसके बाद में लिडेश्टाइब Village बिल्कुल जिस प्रचैजिस के अपने इंट्रिक और यहां पर State आजेगी जो section हमने हुरी कली ती प्रचेज और गूट्स की एंटरप्रेस करेंगी और उसके बाद में इसका एड्रस विगरा सारा डिटेल आजेगी और इसका पैन नम्बर में लिखना पड़ेगा क्योंकि अगर हमने पैन नम्बर इसका यूज अगर नहीं किया तो यह 5% के साथ से TDS डिलेक्ट करेगा एंटरप्रेस करते हैं एक वापने जीश्टी को इग्नोर करते हैं और इसको असेट करते हैं एक हमारा सप्लायर का लेजर भी क्रियेट हो गया अब हमें इस टेक्स का लेजर एक और नया क्रियेट करना पड़ेगा कि तो मिआपड़ेस ओन परटेस और इसका अगर निखते थे पर नाइन फॉर्ट अग्यां कि और यह अब हमारे लिए एक लाइलेटी जाएगा टेक्स तो इसको अपने रखने वाद हैं डूटी जैन टेक्स के अब यहां आपने सेलेक्ट करेंगे तीडियस में और टीडियस के अंदर जो हमारी नेचर और रहने वाली है परचेज ऑब गूर्ष की उसको स तो सबी के उपर करना पड़ेगा अगर वाई आपको सिंगल टैक्स रेट की परजेज है तो आप उसके नदर भी चेंजिंग कर सकते हैं अल्टर पे जलते हैं लेजर पे जलते हैं मारी जिसे पांठ परसेंट का को फुर्ट करते हैं और यहां पर 50% का लेजर ओर डी क्रियेट है गुड्स पर रखेंगे तो यह एक उप्शन आएगा सेट अल्टर अधर स्टेश्टी डिटेल इसको अपने को यस करते हैं जैसे यस करेंगे तो पूछेगा भी टीडियस एपलिकेबल है तो बिल्कुल एपलिकेबल है एपलिके देखते हैं वाउपचर पे चलते हैं एक नाव में यूज के लिए और तारीक अपने यहां पर दे देते हैं 12 अगस्त की वाउपचर नमबर यहां पर आ जाता है यहां पर हमने एक सब्सक्राइब कंपनी का जो लेजर क्या था और यहां पर मारी प्रोड़क्ट की जो नाम हो आजएगा अब एक बार अपने इसको एक्जांपल समझने के लिए में इंट्री यहां पर डाल देता हूं चाड़ीस लाग रोपे लिए ठीक है पांच परसेंट की प्रचेज आगी पेमेट ऑफ यह ऑटोमेटिक यहां पर आजएगा प्रचेज अपूट्स का मैंने सेलेक्ट कर दिया और अब मैं यहां पर टीडियस जो अभी अपनों लेजर क्रियेट के था टीडियस वाउचर को एक बार सेव कर देते हैं पर एक वाउचर फिर अपने लेतें वापच सहां पर और अपरसेंव ब्रॉडएक्ट क्वांटिटी देते हैं और अब अपने डीठ यहां पर ढाल देते हैं 20 कुंक्य पेले मारी रेट ता 40 NeckBRGeneral अब अपने डाल रहें 20 लाग रुपे का टोटल साट लाग रुपे हो चुका है तो टैक्स की केल्पूले टैक्स और एक हजार रुपे टैक्स की केल्कूलेशन यह आपर कर दी क्यों कर दी एक जार रुपे किसके उपर चल रहें जो 10 लाग रुपे की अमाउट हमारी एक्स्ट्रा हो जुकिए उसके उपर एक बार अपने इस वाउचर को सेव कर लेते हैं फिर अपने इसकी टूटर डिटेल के साथ इसको देखने बने हैं अब अपने एक बार एक्स वाइड का हमारी है वो थी 40 लाग रुपे की क्योंकि जो 194Q जो आपका TDS डिटेक्ट होना वो टैक्सेबल माउंट पर होना है उसके अंदर यह एड नहीं होगी है तो यह 40 लाग रुपे की पहले इन वो इसके अंदर वेल्यू आगी उसके बाद में दूसरी वेल्यू थी बीस लाग रुपे की तो यहन कि 40 और 20 शाट लाग रुपे होगी और हमने जो लिमिट दी थी जो इसकी दिर्शोड लिमिट है एक्सम्शन लिमिट है वो थी 50 लाग रुपे की तो शाट लाग में से 50 लाग रुपे माइनिस होगी और उसके बाद में पिछे बज़ गया 10 लाग रुपे और उस 10 लाग की रुपे की ऊपर 0.1% के साब से 1000 रुपे का टीडियस सॉफ्ट्वेर ने ओटोमेटिकली डिडेक्ट कर दिय अब अपने टीडियस की रिपोर्ट को चेक करते हैं अब टीडियस की रिपोर्ट को चेक करने के लिए डिस्पले पर चलते हैं स्ट्रेशरी रिपोर्ट पर चलते हैं और यहां पर टीडियस रिपोर्ट को उपन करते हैं और फोरम 26 को उपन करेंगे और अपने यहां पर ट और जो text deductible है एक जार पे का और हमने deduct कितना किया एक जार पे कि. तो यह यहां पर इसकी जो limit ठी, अंडर exemptions limit ठी उनदर 50,00,00 रुपे की ठी, तो 60,00,000 के, 50,00,00 – 10,00,00 के रुपे की उपर इस ने TDS deduct कर दिए. अब यह जो एक जार पे का जो TDS deduct हुआ है, अब यह कहां जाएगा हमारी बैलेंसीट में है बैलेंसीट पे चलते हैं एल टैफवन की डीटेल के साथ देखते हैं तो अब हमें कहां देखने को मिलेगा डूटी जैन टैक्सस में तो यहां पर जो लेजर हमने क्रिएट किया था टेडिये सोन फरसेज तो यह अब हमारी यहां पर बहुंची है एक जार रुपचै की डीपोजित करवने कि और यह अपने सिंपल रिंत्री प्रसक्ति आलंब 12 West तो यहां में स्टेट पेमेंट ओप्सन देखने को मिलेगा ऐस के साथ तो यहां पर टैक्स्ट है टीडियस और उसके बाद में जो पीरिट फ्रॉम रहेगा अलांकि हमने अगस्त मत के अंदर टीडियस को डिडेक्ट किया तो एक अगस्त से लेके अपने 31 अगस्त का टाइम और यहां पर टीडेक्ट टीडेट है वह आज की डेट याएगी अलांकि जब यह हमारा अगस्त मत कंप्लीट हो जएगा जैसे हमारा स्टमबर मत आएगा तो यहां पर हमें जो डेट देनी पड़ेगा 31 अगस्त देनी पड़ेगी लेकिन अभी 31 अगस्त को पिक नहीं लन उसके बाद में जो डिडेक्ट है जिसके चंपनिये करों कंपनी और उसके बाद में आप जो एक जार पर जयुक्शक किया ओश्म that prolux Nadal सथ करेंगी और जैस्सेपने पर! वाप्चर के अंदर 12 अगस्त के अंदर इसने इंट्री यहां पर कर दी तो यहां देखोगी टीडिस प्रजेस काउंट है वो हमारे डेविट हो जएगा और अपने टीट करते हैं अभी हमारा अभी हमारा अदूर आ रहा है अब इस चलान को अपडेट करने के लिए हमारे पास उपस्ण रहेगा रीकंसल का जैसे अपने रीकंसल के उप्डेट डेल पर क्लिक करेंगी तो यह हमारा एक हमारा वाटर कर देड़ आजेगा कब से लेके तक आजएगा एक अगस से लेकिए 30 गस तक है बेंक मारा एस भी यह ब्रांश का जो भी मारा नाम रहे को आजएगा बीसर पोड़ बेगर हम यहां पर डाल देंगे चलान नंबर क्या है था उसके अंदर हम डाल देंगे चलान की डेट के वह अपने डालेंगे तो यह अकाउंट्स बुक पर जाएंगे लेजर पर जाएंगे और जो टेडियस प्रसेस का जो लेजर है अब यहां देखो के पेमेट के साथ में इसका अमाउंट है जो क्लियर हो तो यह जो हमारी लाइड़ेटी थी वह हमें अब बैलेंस इट के अंदर नहीं देखी हालांकि यह की डेट हमने इंटरी के लिए तो एक्जाम्पल को समझने के लिए इसने पेमेट की डेट में आज की तारीक के अंदर असेप्ड करवाई यह इसलिए 12 अगस्त की डेट दिखाय का आप जैसी एक तारीक दो तरीक तीन तरीक जब भी आप्के रिपोजित करोगी तो उस डे और यहां पर भी आपकी जो बिल्कुल जिरो रही चीए तो इस तरीके से अपने टेली प्राइंग सॉप्ट्वेर के अंदर प्राइंग सेंट्री आप लोगों को करने पड़ेगी वीडियो को आपको इन्फरिमेट लगे और नोलेजेबल लगे तो वीडियो को आप लाइप जरूर कर देना और चैनल को भी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज वो भी जरूर कर देना क्योंकि अगे भी आप लोगों को इस टैप की नए नए वीडियो और भी हम लगातार देते रहेंगी